Hey guys what is up and welcome back to my channel so दोस्तों Acer Nitro 5 मेरी personally सबसे फेवरेट सेरी मतलब आपने देखा होगा 2019 में 2020 में 2021 में मैंने Acer Nitro 5 को बहुत जाधा मतलब एक प्यार दिया है बहुत जाधा वीडियो कवर करी हैं and now it's 2022 and Acer Nitro 5 की अपडेट हमारे पास आये हैं as per CES 2022 वेल इस वीडियो में मैं आपको काफी अच्छे चीज़ा गवर करके बताऊंगा इस नाइट्र फाइव की जो की 2022 में आने वाला है तो मेक शूर आप इस वीडियो को एंट जरूर देखें तो एसर नाइट्र फाइव 2022 का जो सबसे हाइलाइटिंग चीज मुझे लगा वह लगा डिजाइन चेंज सो फाइनली आफ्टर टू यर्ज मतलब 2020 एंट 2021 का डिजाइन आल्मोस सेम था 2019 से थोड़ा सा चेंज था बड़ इतना मेजर डिफरेंस नहीं आया था अब जो 2022 में एसर नाइट्र फाइव का डिजाइन आया है वह देखके आपको नहीं लगेगा कि वह एसर नाइट्र फा उस जैसा दिख रहा है नौट प्रॉपरली बढ़ा कहीं कहीं हद तक जो अपलिफ्मेंट है वो थोड़ी सी वैसी सी है उसके बाद जो आपका बैक पैनल है वहाँ पे आपको लाइन दी गई है ब्लू ग्रीन और रेड की कुछ यह से शेट सी है आप देख सकते हो बैक पै थोड़े से इंट्रस्टिंग ज़रूर लग रहे हैं उसके बाद जो मेजर डिजाइन चेंज हैं दोस्तों वह पोर्ट की प्लेस्मेंट को लेके है आप यहां पे देख सकते हो पोर्ट अब पीछे की तरफ शिफ्ट कर दिए गए हैं जहां पे पीछे की तरफ सिरफ पाव जो कि इतनी जल्दी नहीं होने वाला वाई कहीं मार्च अप्रल में जाके यह यूएस बगारा में लॉंच होंगे मॉडल इंडिया में आते आते आए किस क्वाटर टू का एंड आ जाएगा फिर जाके कहीं इंडिया में आपको देखने को मिलेंगे यह मेरे एस्टीमेट् आव वरल जो सबसे इंट्रस्टिंग चीज हैं दोस्तो हो है स्पेसिफिकेशन उविसली जो आपको स्पेसिफिकेशन मिलेंगी वह इंटल और ट्मूपिनेशन के साथ यह कुछ वेजिएन्स लाउच करेंगे जाकर आश्यLink मीशन equal चब्वाट Bene 200 MHz की होगी 2 TB तक के आपको SSD के options भी देखने को मिल जाएंगे जिसमें 2 M.2 PCIe आपको slots देखने को मिलेंगे for SSDs and obviously जो top and model होगा वो जो होगा वो 14 core के साथ आएगा जिसमें 6 performance and 8 efficient cores होगी and up to 20 threads आईए तो हमने देखा ही है Alder Lake की जो हमने वीडियो करी थी उसमें यह सारी details आपको मिल जाएंगी तो जो Ryzen वाले models होंगे उसमें आपको Ryzen 5 6600H and Ryzen 7 6800H के साथ variants मिलेंगे and the most important thing is कि जो GPU base है वो 3050 से start होगा so this year we can say bye bye 1650 and display की जहां तक बात आती 15.6 and 73 inches के आपको models मिलेंगे QHD display तक का आपको देखने को मिलेंगी तो यानि Full HD के भी models होंगे QHD तक आपको maximum देखने को मिलेंगा 165 Hz के refresh rate वाले models देखने को मिलेंगे भी 3 millisecond response time तो अगर top end की बात करूँ तो आपको वहाँ पे QHD display मिलेंगी with 165 Hz of refresh rate and I am damn sure की minimum आपको 144 Hz तो इस बार देखने को मिलेगा है क्योंकि minimum आपको 3050 जो है वो GPU देखने को मिलेगा उसके बाद अगर cooling system की बात करें मतलब thermals की बात करें तो dual fan cooling है quad exhaust है and the new thing that I am seeing here is the upper air intake मतलब you can correct me if I am wrong मुझे लगता है यह पिछले साल तक नहीं था तो यह कुछ एक निया लेक के आये हैं यह पूरे thermals को improve करने के लिए और नाइट्रोसेंस ओविसली तो इन बिल सॉफ्ट्वेर है एंड 4zone RGB का support भी आपको देखने को मिल जाएगा इस साल भी and ports मैंने आपको बताया था shift हुए है है दे में हाइलाइट इस ओविसली देंडर फोर सपोर्ट अद उसके लाबा वही USB 3.2 जेनरेशन 2 ताइप A दें 3.2 जेनरेशन 1 ताइप C और यह आपको देखने को मिल जाएगा आपको समझाने की कोशिश करूं कि what is new in this year is obviously the design part मतलब डिजाइन बिल्कुल चेंज किया गया है मतलब एक drastic change इसको बोलते है ना मतलब जो आपको यह बता दे कि yes now 2022 में जो इस नाइटर 5 नहीं लग रहा एक बंदा जो काफी देर से नाइटर 5 यूज कर रहा है उसके लिए दोखा खाने वाली बात है तो design में इतना major changes है दूसरी सबसे इंटरस्टिंग चीज यह है कि राइजन 6000 एंड इंटल 12 जनेरेशन में अप्ग्रेड किये गए हैं with RTX 30 series and minimum जो आपको देखने को मिलेगा that is RTX 3050 and I am damn sure कि 144Hz refresh rate के साथ ही आपकी display जो है पैनल स्टार्ट होने वाल तो मिलते हैं फिर किसी वीडियो में फिर किसी आपसों content के साथ अपता के लिए जैहिन thanks for watching thanks a lot